Hello friends, good morning. मेरी आज की वीडियो है एक अंजीर के पौधे के ऊपर। तो आप देख रहे हैं कि anjeer ka podha है। ये अंजीर के पौधे को हम दो तरह से ग्रो कर सकते हैं। एक तो हम इसे बीज से ग्रो कर सकते हैं, दूसरा हम इसे कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसके टेम्परेचर की बात करें तो ये इसका टेम्परेचर हमारा 25-30 से लेके और 50-60 तक के टेम्परेचर में भी ये पौधा आसानी से ग्रो हो जाता है। जैसे कि दिल्ली की गर्मी है, उस हिसाब से हमारा यहाँ का टेम्परेचर 43 है और इस 43 के टेम्परेचर में आप देख सकते हैं कि मेरे पौधे की एक भी पत्तियाँ बिल्कुल भी नहीं गिरी हैं और ना ही पीली पड़ी हैं। बहुत अच्छा हेल्दी पौधा है मेरा और काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है। लेकिन ये जैसे जैसे बड़ा होगा और इसकी कटिंग से अगर हमने दूसरा पौधा बनाया तो हम, मैं ज़रूर आपको दूसरी वीडियो में इसे ज़रूर दिखाऊंगी, क्योंकि इसे कटिंग से ग्रो करने में ज़्यादा बेनिफिट है। क्योंकि जो हम बीज से ग्रो करते हैं तो उसके पौधे में थोड़ा सा जो fruit है वो थोड़ा लेट आता है और कटिंग वाले पौधे में fruit जल्दी से आ जाता है। छः महीने के अंदर हमारी जब कटिंग ग्रो अच्छे से हो जाती है तो हमारा fruit इसमें अच्छे से ग्रो हो जाता है। इस fruit, इस प्लांट में कभी भी फूल नहीं आता, डायरेक्ट fruit बन जाता है। पहले एक मटर के दाने के रूप में होता है और फिर ये बड़ा हो जाता है और धीरे-धीरे पकने लगता है। तीन चार महीने के अंदर ये हमारा fruit रेडी हो जाता है। और इस fruit के बारे में बात करें तो इसका जो fruit है ये बहुत अच्छा है, हमारी सेहत के लिए काफ़ी बेनिफिट हैं इसके। और इसे हम अगर गीला जैसे कि ये है fruit कच्चा, इसे हम डायरेक्ट खाएंगे तो ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके अंदर हमारे इस fruit के अंदर काफ़ी फाइबर की मात्रा बहुत ज़्यादा है, आयरन की है और इसके अंदर हमारी इम्यूनिटी पावर को ये बहुत अच्छे से ठीक करता है, प्रोटीन देता है, कार्बोहाइड्रेट देता है। और इसे हमें सुबह खाली पेट, ज़्यादा से ज़्यादा खाली पेट यूज़ करना चाहिए। और इसमें यह fruit जो है एक गूलर की तरह दिखाई देता है जिसके अंदर बहुत सारे बीज होते हैं, लेकिन ये गूलर की वैरायटी की तरह दिखता है, लेकिन ये वैसे इसमें बहुत गुणों से भरपूर है। इसमें ओमेगा थ्री है, ओमेगा सिक्स भी है और फाइबर वगैरह की वैरायटी को तो पूरा करता ही है। दूसरा हमारा आयरन की कमी को पूरा करता है। यह हमारे शरीर के लिए बहुत ही बेनिफिट fruit है। इसे हम दो तरह से यूज़ कर सकते हैं। एक सूखा fruit होता है जो मेवे के रूप में, वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, लेकिन जो गीला होता है ये ज़्यादा हमें बेनिफिट है। दूसरा यह पौधा हमारा एक बार हम इसे लगा दें तो ये पचास साठ साल तक fruit देता रहता है। पहले जैसे अगर ये छोटा है तो इसमें छोटा fruit आएंगे एक दो, लेकिन जैसे जैसे ये पौधा बड़ा होने लगेगा, ग्रो करने लगेगा तो काफ़ी हद की मात्रा में काफ़ी fruit देना शुरू कर देगा। अब करें इसकी खाद की बात तो इसे खाद की ज़रूरत नहीं होती है। इस fruit को हम किसी भी मिट्टी में लगाएंगे तो ये डायरेक्ट ग्रो हो जाएगा। लेकिन अगर हम फिर भी देना चाहते हैं तो इसमें हम अपनी गाय के गोबर की खाद दे सकते हैं इसके चारों तरफ, लेकिन डायरेक्ट जड़ में कभी नहीं देंगे। दूसरा, इसमें हम वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हैं, क्योंकि हम अपने जो प्लांट लगाते हैं वो छोटे गमलों में यूज़ करते हैं, लेकिन अगर हम खेती के रूप में करें तो वो बात दूसरी हो जाएगी कि ज़मीन में हम कितनी भी खाद का यूज़ कर सकते हैं। बाकी ना इसमें कोई स्प्रे की ज़रूरत है और ना ही कोई ज़्यादा ऐसी खाद की इसकी रिक्वायरमेंट है। और ये साल में दो बार फ्रूट देता है, और जैसे कि मई में दे देता है एक बार और फिर ये अगस्त में भी देता है। तो ये अपने अपने प्लांट के ऊपर डिपेंड करता है कि हमने कौन सी वैरायटी ख़रीदी है और लगाई है। यह पौधा मैंने यहाँ से नहीं लिया, ये पौधा मैं पुष्कर से लेके आई थी, जो कि मुझे पच्चीस तीस रुपये में पड़ा। लेकिन जो दिल्ली में है ये काफ़ी महंगा है, ये डेढ़ सौ या वन एट्टी या टू हंड्रेड के आसपास इस पौधे को देते हैं। लेकिन इस पौधे की एक खासियत है कि जैसे ये बड़ा होता है तो हम इसे अपने कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और यह दो वैरायटी में ज़्यादा देखने को मिलता है, एक तो बैंगनी कलर का और दूसरा गोल्डन कलर का। और इसे खाने में बहुत टेस्टी है ये, और इसका जो फ्रूट है काफ़ी अच्छा, मतलब फाइबर वगैरह भी देता है और मीठा बहुत है। इसे शुगर के लोगों को यूज़ नहीं करना चाहिए, बहुत कम मात्रा में, क्योंकि इसमें चीनी से भी ज़्यादा मिठास है। तो आप देख रहे हैं कि एक ये सूखे उसमें आता है और दूसरा हमारा गीले में। तो देखा है कि हमने फ्रूट जो लिया, इसकी कटिंग करी और तोड़ा तो उसमें से काफ़ी बीज निकले और यही बीज इसके अंदर होते हैं। तो हम इन बीजों को आराम से निकाल के अपने पौधों को मतलब ग्रो कर सकते हैं दोबारा से। तो इसमें बहुत बारीक बारीक बीज होते हैं, जैसे राई के बराबर। तो इन बीजों को हम दोबारा से ग्रो कर सकते हैं। मैंने बीजों को ग्रो किया नहीं है, अब की बार ग्रो करके देखेंगे, लेकिन मैंने कटिंग से ही लगाया हुआ, लिया हुआ था ये नर्सरी से। जैसे ही ये नया पौधा या तो मेरे बीज से ग्रो हो गया तो दिखाऊंगी और कटिंग से ग्रो हुआ तो दिखाऊंगी। तो आपको मेरी ये कैसी वीडियो लगी तो please like share and subscribe कीजिएगा। शुक्रिया।